तो दोस्तों इन्फिनिक्स बहुत जल्द Infinix Note 12 Pro 5G smartphone को लॉन्च करने वाला है और दोस्तों ये 5G smartphone होगा इन्फिनिक्स की तरफ से जो कि अंडर 15,000 की रेंज में आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इन्फिनिक्स जो है कुछ समय से मार्केट में जैसे रेडमी टॉप फीचर वाले स्मार्टफोन लॉन्च करता है कम प्राइस में, वैसे ही दोस्तों इन्फिनिक्स जो है कम प्राइस में अच्छे स्मार्टफोन लॉन्च कर रहा है जो कि दोस्तों इंडिया मार्केट में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रहे हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Infinix Note 12 Pro 5G smartphone के बारे में। तो दोस्तों ये वीडियो कॉन्सेप्ट एंड प्रिडिक्शन पर बेस्ड है, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं स्मार्टफोन के कैमरा से। तो यहाँ पर आपको 108 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है, यानी बैक साइड पर आपको तीन कैमरे मिलते हैं। इससे आप फोर की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। साथ ही में आपको आपको सैमसंग का एच एम टू सेंसर देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको कैमरे डिपार्टमेंट में और भी इंप्रूवमेंट दिए गए हैं, जैसे H D R, dual mode recording, magic zoom, A I colour portrait video और ढेर सारे आपको फीचर देखने को मिल जाते हैं। बात करते हैं फ्रंट कैमरे की, तो यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है। इससे आप वन जीरो जीरो पी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। साथ ही में face beauty and portrait shot भी ले सकते हैं। बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले की। यहाँ पर आपको 6.6 इंच का फुल एच डिस्प्ले देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपको फुल एच डी होने की वजह से डिस्प्ले की कलर क्वालिटी जो है काफी अच्छी देखने को मिलती है। साथ ही में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश देखने को मिल जाता है, तो इससे फोन जो है आपको काफी स्मूथ चलेगा। यहाँ पर आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की कोडिंग दी गई है, जो कि डिस्प्ले की काफी प्रोटेक्शन के लिए काफी अच्छी बात है। यहाँ पर आपको सिक्योरिटी के लिए साइड फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट दिया गया है। और बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के ओएस एंड परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 800U का प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि दोस्तों लेटेस्ट है और 5G को सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर आप किसी भी गेम को मीडियम सेटिंग पर स्मूथली खेल सकते हो, जैसे Free Fire, PUBG, Call of Duty. यहाँ पर दोस्तों आपको एंड्रॉइड 12 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है आउट ऑफ द बॉक्स. बात करते हैं रैम वेरिएंट की, तो यहाँ पर आपको जो स्टार्टिंग रैम वेरिएंट है वो four G B RAM sixty four G B शुरू होता है और दूसरा वेरिएंट आपको मिलता है six G B RAM one twenty eight G B और आपको हाईली वेरिएंट मिलता है eight G B one twenty eight G B. यहाँ पर आपको दोस्तों हाइब्रिड स्लॉट का सपोर्ट दिया गया है, यानी फोन में आप एक सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हो। और अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की बैटरी लाइफ की, तो फोन में आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी मिलती है और उसी के साथ आपको 22 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग आपको बॉक्स के अंदर देखने को मिल जाता है। और अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की डिजाइन की, तो फोन का जो डिजाइन है वो काफी यूनिक देखने को मिलता है। बैक साइड पर यहाँ पर दोस्तों ग्लास बैक का इस्तेमाल किया गया है, जो कि दिखने में काफी यूनिक लगता है फोन। और बाकी यहाँ पर आप कैमरा मॉड्यूल देख सकते हो, काफी बढ़िया शेप में देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको एल का सपोर्ट मिल जाता है और नीचे की तरफ इन्फिनिक्स का ब्रांडिंग मिलता है और नीचे की तरफ आपको type C port, mic 3.5 audio jack का सपोर्ट मिलता है। तो दोस्तों ये इन्फिनिक्स की तरफ से कंप्लीट पैकेज बनता है, जो कि फाइव जी स्मार्टफोन है अंडर 15,000 की रेंज में। तो यहाँ पर बात करते हैं प्राइस की और लॉन्च डेट की, तो दोस्तों इसका जो एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट है वो आपको दोस्तों देखने को मिलेगा ये अक्टूबर नवंबर के महीने में, यानी इसी साल आपको देखने को मिलेगा ये स्मार्टफोन। प्राइस मैंने आपको बता दिया अंडर 15,000 की रेंज में देखने को मिल जाएगा। अंडर 15,000 की रेंज में आपको क्या क्या मिल जाता है मैं आपको बता देता हूँ। फोन में आपको 6.6 इंच का फुल एच देखने को मिलता है, साथ ही में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश मिल जाता है और यहाँ पर आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है, 22 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग मिल जाता है, डायमेंसिटी 800U का प्रोसेसर मिलता है जो कि फाइव जी को सपोर्ट करता है। तो दोस्तों देखा जाए तो एक कंप्लीट पैकेज बनता है इन्फिनिक्स की तरफ से।